जय हिंद दोस्तों, उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। तो दोस्तों, अगर आप तैयारी कर रहे हैं Head constable AWO या Head constable Ministerial के लिए, तो आपके मोटिवेशन के लिए बता देते हैं कि इसके अंदर सैलरी कितनी मिलती है। क्योंकि दोस्तों, जब हमें पता होता है ना कि सैलरी कितनी मिलेगी, तो उस हिसाब से हम अपने सपनों के बारे में सोच सकते हैं कि हम कौन सी चीज़ें अपनी पूरी कर सकते हैं और किस टाइम पे क्या ज़रूरत पूरी हो सकती है हमारी। तो उसके लिए ये वीडियो है। और ये दोस्तों, ये जो वीडियो है ये है आज की करंट की डेट में। अगर आप मान लो आप आपकी ज्वाइनिंग होती है आज की डेट में, तब ये आपको सैलरी कितनी मिलेगी। जैसे कि आपको पता है जो DA है हमारा, वो साल में दो बार बढ़ता है, तो कभी-कभी सरकार रोक भी देती है। तो इसलिए हो सकता है ये जब तक आपकी ज्वाइनिंग हो, यानी कि अगले साल जुलाई अगस्त तक, तो ये चीज़ें और भी बढ़ के आएंगी। तो ये वीडियो है आज की करंट की डेट के बारे में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। जो ये आपका Head constable Ministerial और AWO की जो बेसिक सैलरी होती है वो होती है हमारी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये, यानी कि इतनी सैलरी तो हमारी बेसिक है। और इस बेसिक सैलरी के ऊपर ही हमें अलग-अलग अलाउंस मिलते हैं। जैसे कि हमारा पहला अलाउंस होता है DA, यानी कि dearness allowance, जिसे हम महंगाई भत्ता बोलते हैं। वो आज की करंट की डेट में है थर्टी वन परसेंट और ये हर साल लगभग दो बार बढ़ता है। तो जैसे बेसिक सैलरी का हम अगर DA निकालेंगे तो वो आता है समथिंग अबाउट हमारा सात हज़ार नौ सौ रुपये। और ये जो चीज़ें हैं दोनों बेसिक और DA मिला के इतनी सैलरी मिलती है आपको ट्रेनिंग के दौरान, जो कि हो जाती है आपकी पच्चीस हज़ार पाँच सौ प्लस सात हज़ार नौ सौ, ये हो जाती है आपकी तैंतीस हज़ार चार सौ रुपये। इतनी सैलरी आपको ट्रेनिंग के दौरान मिलेगी। और ये दोस्तों ध्यान रखें, ये आपको जाते ही पहले महीने नहीं मिलती है। जब आपके ट्रेनिंग के तीन महीने हो जाते हैं, तीन महीने के बाद ये सैलरी मिलती है। और कभी-कभी क्या होता है कि इकट्ठी दे दी जाती है तीन-तीन महीनों की, या फिर दस-दस पंद्रह-पंद्रह दिन के गैप में दे दी जाती है तीन महीनों की अलग से। तो ये होती है हमारी ट्रेनिंग के दौरान। और फिर अगला अलाउंस जो इसमें आता है वो आता है हमारा H R A. H R A होता है house rental allowance, जो कि हम किराया पे घर लेते हैं उसके ऊपर मिलता है। और HRA आज की डेट में है ट्वेंटी सेवन परसेंट, जो जैसे बेसिक का हमारे निकालेंगे ट्वेंटी सेवन परसेंट, वो आ जाएगा हमारा छः हज़ार आठ सौ पिचासी समथिंग। तो इतना हमें HRA मिलेगा। उसके बाद आता है transport allowance. transport allowance मिलता है आपको छत्तीस सौ plus thirty one percent of छत्तीस सौ, यानी कि अगर इसका निकालेंगे तो ये मिलेगा आपको टीए, जो बना आपका चार हज़ार सात सौ सोलह रुपये। इसके बाद अगला अलाउंस आता है वो है आपका साइकिल अलाउंस, जो कि मिलता है आपको एक सौ अस्सी रुपये। और इसके साथ में हमें मिलती है ration money, जो खाने के लिए मिलती है हमें छत्तीस सौ समथिंग मिलती है।
तो अगर इस सारे अलाउंस को और बेसिक को मिलाया जाए तो टोटल आपकी जो सैलरी पड़ेगी वो पड़ेगी अड़तालीस हज़ार आठ सौ समथिंग आज की डेट में। और ये इन हैंड नहीं मिलती है, ये मिलती है आपकी टोटल लमसम। जैसे आप फिर आपके जब ज्वाइनिंग हो जाएगी ये ट्रेनिंग के बाद आपका NPS भी कटता है, न्यू पेंशन स्कीम के अंडर जो पैसे कटते हैं वो कटेंगे लगभग आपके तीन हज़ार। CGES के कटेंगे आपके तीस रुपये। ये कि DPWS होता है, दिल्ली पुलिस वेलफेयर सोसाइटी, उसके कटेंगे आपके दो सौ रुपये और दस रुपये कटेंगे आपके मार्टियर्स फंड के लिए। तो लगभग आपके बत्तीस सौ रुपये कट जाएंगे। तो इन हैंड सैलरी जो आपको मिलेगी वो मिलेगी समथिंग अबाउट साढ़े पैंतालीस हज़ार, यानी पैंतालीस हज़ार पाँच सौ समथिंग आपको इन हैंड सैलरी मिलेगी Head constable Ministerial और AWO के अंदर। ये तो थी सैलरी। अब इसके अलावा बात करें तो जैसे आपको जनवरी महीने के अंदर तेरहवें महीने की सैलरी मिलती है, वो मिलती है आपकी बेसिक और DA को मिला के, यानी जितनी आपको ट्रेनिंग में सैलरी मिलती है उतनी ही आपको तेरहवें महीने के अंदर सैलरी मिलेगी। और इसके अलावा जैसे आपकी जनवरी में ज्वाइनिंग होती है तो अगली जनवरी के अंदर आपका एक इंक्रीमेंट लग जाता है, वो लगभग आपका बेसिक का तीन परसेंट लगता है, यानी कि समथिंग अबाउट सात सौ आठ सौ रुपये बढ़ जाएंगे आपके हर साल। दोस्तों पहले क्या होता था, आपको हर साल वर्दी मिलती थी, वर्दी के लिए कपड़ा मिलता था, जूते मिलते थे और भी चीज़ें मिलती थी, किट मिलती थी। बट अब इसमें चेंज कर दिया गया है तीन चार साल से। अब इसमें क्या होता है, आपको जुलाई या अगस्त के अंदर आपको दस हज़ार रुपये यूनिफॉर्म अलाउंस के मिलते हैं, जिसके अंदर आप अपनी जो भी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं वो आप खुद ख़रीद सकते हैं। अब कोई चीज़ें नहीं मिलती हैं। और इसके बाद एक अलग अलाउंस की बात करते हैं। दोस्तों अगर आपकी शादी हो रखी है और आपके बच्चे स्कूल के अंदर जाते हैं तो आपको एक साल के लिए सत्ताईस हज़ार रुपये मिलते हैं, रीइम्बर्स हो जाते हैं, ये पैसे वापस मिल जाते हैं आपको। स्कूल की पे स्लिप लगानी पड़ती है आपको, फ़ीस की स्लिप। अगर आपके दो बच्चे हैं तो आपको साल के चौवन हज़ार रुपये मिल जाते हैं इससे। और ये मैक्सिमम दो बच्चों के लिए ही अलाउड होता है, दो से ज़्यादा बच्चों के लिए आप नहीं लगा सकते ये। और इसके बाद बात करें CGHS फैसिलिटी की। ये दोस्तों आप किसी भी पैनल वाले हॉस्पिटल के अंदर जाएंगे तो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट तो ये है, अगर मान लो कोई भी पैनल के अंदर हॉस्पिटल है, वैसे अगर उसकी जनरल ओपीडी बात करें पाँच सौ छः सौ रुपये होती है, बट अगर आपका CGHS कार्ड है आपके पास तो वहाँ आपकी ओपीडी फ़ीस लगेगी डेढ़ सौ रुपये मात्र। और इसका फ़ायदा ये होता है CGHS कार्ड का कि आपके अलग अलग टेस्ट भी होते हैं जो कि पैनल के अंदर ही आते हैं, वो जो महंगे होते हैं हज़ार हज़ार के मान लो, तो वो आपके हो सकता है दो सौ तीन सौ में काम हो जाए। तो ये फैसिलिटी भी होती है। एक फैसिलिटी अगर भगवान ना करे अगर कोई आपका ऑपरेशन वगैरह होता है या कोई भी फैमिली के अंदर कोई बीमार होता है तो उसमें जितना भी खर्चा लगता है वो आपका आपको रीइम्बर्स हो जाता है, यानी कि आपको वापस मिल जाता है। एक आजकल इसमें बढ़िया फैसिलिटी ये आ चुकी है, आपकी कैशलेस फैसिलिटी आ चुकी है। जैसे आप कहीं पे जाते हैं इमरजेंसी में, और कोई ऑपरेशन वगैरह होना होता है, अगर आप डिपार्टमेंट से लेटर लिखवा के ले आते हैं तो आपको पैसे भी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वहीं पर आपका कैशलेस जो होती है ट्रांजैक्शन हो जाती है और फिर आपको पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। और दोस्तों जो भी लोग आपकी फैमिली में आपके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, जैसे आपके मदर फादर हो गए, आपकी वाइफ, बच्चे, उन सभी का CGHS card बनता है और सभी को ये फैसिलिटी मिलती है। दोस्तों एक चीज़ और जो मैं स्टार्टिंग में पता नहीं भूल गया था आपको, वो ये कि हर साल आपको दिवाली पे Bonus मिलता है, वो मिलता है लगभग आपको छः से सात हज़ार के बीच में। और दोस्तों काफ़ी लोग पूछते हैं कि ट्रेनिंग पर हमें क्या चीज़ मिलती है। दोस्तों ट्रेनिंग पर हमें ट्रेनिंग किट पूरी मिलती है, जिसमें आपके बक्सा, वर्दी, जूते सब कुछ मिलता है। तो दोस्तों ये थी Head constable Ministerial और Head constable AWO की सैलरी के बारे में। बाकी जल्दी ही मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।